नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Vikram V Singh और हमारे इस YouTube चैनल पे फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं hikvision का DS KIS602L वाला जो मॉडल है, यह जो मॉडल है वह आईपी वाला मॉडल है। और इससे पहले जो Video Door Phone आते थे वो एनालॉग सीरीज में आते थे, जिसका वायरिंग करना बहुत ही इजी था। मगर अभी क्या है, जो नए नए टेक्नीशियन हैं या जो नया इंस्टॉल करने वाले हैं, तो मैं तो सभी को यही सजेस्ट करूंगा कि जो Video Door Phone है वो आईपी वाला Video Door Phone आप अपने घर या अपने बंगले में आप लगाओगे तो आपको बहुत ही इसके बेनिफिट मिलने वाले हैं। तो आईपी वाला जो Video Door Phone है उसका वायरिंग आपको करवाने का है, तो आप किस तरह से उसका वायरिंग अपने घर में कराने का है तो करा सकते हो, या अपने बंगले में कराना है तो करा सकते हो। तो दोस्तों, ये वीडियो के अंदर मैं आपको उसका वायरिंग का डायग्राम भी बताने वाला हूं और लॉक का वायरिंग आप किस तरह से करोगे वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, अभी तक भी आपने मेरा जो चैनल है उसको आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को करें लाइक, क्योंकि इसी तरह के नए नए टेक्निकल वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि Video Door Phone जो है आईपी वाला अपना hikvision का, उसका वायरिंग हम कैसे करें और लॉक का अगर वायरिंग करना है तो लॉक का वायरिंग हम कैसे करें। तो चलिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, हमने एक वीडियो इंटरकॉम किट जो hikvision का है वो हमने लिया हुआ है। इसका हम थोड़ा सा अनबॉक्स करेंगे और अभी मैं इसका थोड़ा फीचर्स आपको मैं बता देता हूँ कि इसका जो आउटडोर वाला जो कैमरा है वो टू एम पी का फुल एचडी वीडियो इंटरकॉम है उसके अंदर, और इसका जो आउटडोर वाला जो कैमरा है वो फिश आई कैमरा है उसके अंदर। तो आपको जो उसका व्यू है वो फिश आई व्यू उसके अंदर मिलने वाला है, जो आपको काफ़ी वाइड एंगल में आप उसका जो कैमरे का व्यू रहेगा काफ़ी वाइड एंगल रहेगा। और आईआर सपोर्टेड है, नाइट विजन है। अगर आपके उधर लाइट कम है तो नाइट विजन जो है वो ऑटोमेटिक उसका वर्क करने लगेगा। और इसका जो अंदर वाला जो यूनिट है, इंडोर वाला जो यूनिट है, उसकी मैं बात करूं तो वो सेवन इंच का उसका इंडोर वाला यूनिट है, सेवन इंच का, और टच स्क्रीन है, टोटली टच स्क्रीन है। तो चलिए दोस्तों, अभी इसको अनबॉक्स करते हैं। ओके, ये इसका पूरा केबल वगैरह है और इसका मैनुअल इसके साथ में दिया हुआ है। और ये इसका आउटडोर वाला जो कैमरा है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। और जो एनालॉग वाला जो वीडियो डोर फोन रहता है उसमें और इसमें काफ़ी बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। और यहाँ पे आपको अगर कुछ लिखने का है फ्लैट नंबर वगैरह, तो आप यहाँ पे कंपनी ने बाकायदा नेम प्लेट दिया हुआ है, यहाँ पे आप लिख सकते हो। और पीछे की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप यहाँ पे देखिए, ये जो पोर्ट है पीओई पोर्ट यहाँ पे साथ में दिया हुआ है। और लॉक को जो कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे बाकायदा एन ओ एन सी और कॉमन ग्राउंड और आपको पावर वगैरह जो भी आपको देना है तो आप यहाँ पे दे सकते हो। और इसके अंदर अपना 485 प्लस और 485 माइनस वाला भी पोर्ट इसके साथ में दिया हुआ है। ओके, अभी इसको यहाँ साइड में रख लेते हैं। और ये देखिए, ये इसका डिस्प्ले है इंडोर वाला, जो आपको अंदर आपको फिटिंग करने का है, ठीक है। और यहाँ पे पीछे की साइड में आप देखोगे, यहाँ पे स्लॉट जो है दिया हुआ है, उसका जो केबल है वो केबल यहाँ पे है। हम वन बाई वन बताएंगे कि कौन सा केबल कहाँ पे यूज होने वाला है। और ये इसका वॉल पे अगर आपको फिटिंग करने का है तो ये वॉल पे फिट करने के लिए अंदर वाला जो यूनिट है उसका स्टैंड दिया हुआ है। और ये देखिए, बाहर वाला जो यूनिट है उसको एकदम वेदर प्रूफ करने के लिए यह हाउसिंग दिया हुआ है। जो ये बाहर वाला जो यूनिट है ये इसके साथ में आप इस, तो दोस्तों ये देखिए, हमने जो अनबॉक्स किया है उसके अंदर से एक ये हमारा जो है आउटडोर यूनिट है, ठीक है। ये आपको आपका जो दरवाज़ा है उसके बाहर आपको इसको इंस्टॉल करने का है। और इसका जो स्टैंड है वो ये यहाँ पे स्टैंड दिया हुआ है। स्टैंड जो है वो काफ़ी हैवी है और सेफ्टी फीचर्स से भी आप देखोगे तो काफ़ी कंपनी ने सेफ्टी फीचर्स इसके अंदर यूज किया हुआ है, क्योंकि ये जो आउटडोर वाला जो हाउसिंग है इसको ओपन करने के लिए ये हमारे पास यहाँ पे कंपनी ने जो हमको मटेरियल प्रोवाइड किया है। उसके साथ में यहाँ पे एक एलंकी भी हमको दिया है। ये एलंकी से आपको यहाँ से ये हाउसिंग को ओपन कर लेने का है और उसका जो नीचे वाला जो आप यहाँ पे देखोगे ये वन और ये टू, ये थ्री और ये फोर, इसको ओपन करने के बाद में यहाँ पे वॉल पे आपको चार स्क्रू जो है उस उधर आपको इसको फिटिंग करने का है। और उसके बाद में ये जो आउटडोर वाला जो डिवाइस है वो आपको इसके साथ अंदर फिट कर देने का है और ऊपर से इसका जो कवर है वो आपको लगा देने का है। और अभी मैं इंडोर वाले डिवाइस जो है हमारा इंडोर वाला डिस्प्ले, तो उसके लिए कंपनी ने यहाँ पे एक अपने को स्टैंड दिया हुआ है। ये जो स्टैंड है आपको वॉल पे फिट कर लेने का है और उसके बाद में जो अपना इंडोर वाला जो डिवाइस है उसको इसके ऊपर हैंग कर देने का है। इतना सब करने के बाद में बात आती है कि इसका वायरिंग का आपको कैसे डिजाइन करने का है, क्योंकि स्टार्टिंग में सबसे पहले अपने को वायरिंग ही करने का है। तो वायरिंग जो है हमारा ये वाला जो एक डिवाइस है, इधर देखिए आर जे फोर्टी फाइव लगाने के लिए इधर इधर पोर्ट दिया हुआ है बाकायदा लैन का, और आउटडोर वाला जो यूनिट है उसमें भी आर जे फोर्टी फाइव यहाँ पे लगाने के लिए पोर्ट दिया हुआ है। ओके, तो दोनों जो है वो पीओई है, अलग से आपको पावर देने की कोई ज़रूरत है नहीं। यहाँ पे मैंने एक पीओई स्विच लिया हुआ है, चार पोर्ट का है, कोई भी कंपनी का आप ले सकते हो। और वायरिंग का मैं अभी बात करूं तो ये देखिए, मैंने अभी एक जो केबल के थ्रू मैं आपको बता देता हूं कि ये हमारा एक जो केबल है, हम इसको यहाँ हमारा जो आउटडोर वाला जो डिवाइस है उसमें यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं आउटडोर वाले डिवाइस में को। ओके, आउटडोर वाला जो डिवाइस है वहाँ से एक जो वायर है हमारा, जहाँ पे भी आप अपना पीओई स्विच वगैरह जो रखोगे वहाँ तक एक केबल सेपरेट आने वाला है। ये देखिए इस टाइप से हमारा जो आउटडोर वाला जो डिवाइस है वो हमने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया है। और इंडोर वाला जो डिवाइस है हमारा, इंडोर वाला जो डिवाइस है उसके लिए भी एक जो वायर है वो सेपरेट यहाँ से हमारा जो आर जे फोर्टी फाइव जो है, आप अपना जो आर जे फोर्टी फाइव है यहाँ पे आप लगा लीजिए। ओके, और वो आर जे फोर्टी फाइव दूसरा वाला जो छेड़ा है उसका, वो भी हमारे जो स्विच है वो स्विच के अंदर जाएगा। ओके, इंटरनेट की बात करें तो यहाँ जो अपलिंक में आपको अगर इंटरनेट पे इसको वर्क कराने का है तो इंटरनेट में यहाँ से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो, तो ऑटोमेटिकली जो इंटरनेट है वो डिवाइस के अंदर मिल जाएगा। अभी हमने यहाँ पे हमारा जो पीओई स्विच है उसका हमने पावर ऑन कर दिया है और यहाँ पे देखिए ये हमारा जो आउटडोर यूनिट है उसके अंदर भी यहाँ पे पावर आ गया है और इंडोर वाला जो यूनिट है उसके अंदर भी पावर आ गया है। दोनों अभी स्टार्ट हो रहे हैं। इन दोनों का आपस में कॉन्फ़िगरेशन कैसे करने का है वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप इन दोनों का कम्युनिकेशन कैसे कर सकते हो। ओके, ये देखिए अभी यहाँ पे जो हमारा इंडोर वाला जो यूनिट है उसके अंदर उसके अंदर डिस्प्ले आ गया है और यहाँ पे वो हमसे क्रिएट पासवर्ड, नया पासवर्ड जो है वो क्रिएट करने के लिए बोल रहा है। इसके अंदर डिफ़ॉल्ट कोई भी पासवर्ड नहीं आता है, हमको नया पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। ओके, पासवर्ड मैंने यहाँ पे डाल दिया है। पासवर्ड आपको अपना पासवर्ड जो है अलग ही रखने का है। जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड आजकल चलते हैं admin at the rate one two three या एडमिन वन टू थ्री, ऐसा कोई भी पासवर्ड ना रखें जिससे कि आपका जो डिवाइस है वो हैक हो सके। ओके, यहाँ से जो लैंग्वेज है हम यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद में नेक्स्ट। यहाँ से अगर आपको डीएचसीपी ऑन करना है तो आप डीएचसीपी ऑन कर सकते हो, तो ऑटोमेटिक अगर आपका इंटरनेट के साथ में ये कनेक्ट है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे आईपी ले लेगा, नहीं तो यहाँ से आप हम यहाँ से डीएचसीपी ऑन कर देते हैं और यहाँ से करते हैं नेक्स्ट। ओके, उसके बाद में यहाँ पे देखिए डिवाइस टाइप में आ जाएगा इंडोर स्टेडियम स्टे, स्टेशन और floor number one, room number one, यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पासवर्ड। हमने जो रजिस्ट्रेशन था वो जो हमारा इंडोर वाला जो डिवाइस है उसके लिए हमने पासवर्ड दिया था, मगर अभी हमारा जो आउटडोर वाला जो डिवाइस है उसको भी यहाँ पे हमको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा और यहाँ हमको दोबारा से पासवर्ड बनाना पड़ेगा। दोनों में पासवर्ड जो है वो सेम रखें जिससे कि इन दोनों को आपस में कनेक्ट होने में कोई प्रॉब्लम ना हो।
ओके, देखिए ये कॉन्फ़िगर यहाँ से हो गया है। उसके बाद में यहाँ से नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे ये देखिए इनेबल HIK connect server, इसको आप यहाँ से इनेबल कर देने का, यहाँ से आप इनेबल कर दो इसको। और वेरिफिकेशन कोड जो है, वेरिफिकेशन कोड को भी यहाँ से इनेबल कर दो और यहाँ पे आप टाइप भी कर दो वेरिफिकेशन कोड, और वो आप नोट डाउन कर ले कर लेने का, क्योंकि वेरिफिकेशन कोड जो है बाद में जब आप इसको मोबाइल के अंदर स्कैन करोगे तो वो टाइम में वेरिफिकेशन कोड जो है वो आपसे मांगेगा। ओके, यहाँ से नेक्स्ट करते हैं। ये देखिए आउटडोर वाला जो डिवाइस है वो यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद में यहाँ से फिनिश। हमारा जो ये डिवाइस है हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं कि ये हमारा जो डिवाइस है हमारे जो इंडोर वाली जो यूनिट है उसके साथ में कनेक्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो हमारा जो आउटडोर वाला जो डिवाइस है उसका मैं यहाँ से बेल प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आप देखिए हम जैसे ही बेल प्रेस करते हैं तो इंडोर वाला जो यूनिट है वहाँ पे रिंग आना जो है स्टार्ट हो जाता है। और यहाँ पे आपको अगर कॉल पिकअप करना है तो आप यहाँ से पिकअप कर सकते हो, डिनाई करना है तो डिनाई कर सकते हो। और लॉक का भी यहाँ पे आया हुआ है, यहाँ पे देखिए मैंने इसको पिकअप कर लेता हूँ। ठीक है, अभी मैं इसका जो वीडियो है, इसका जो वीडियो क्वालिटी है वो भी मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ कि इसकी जो वीडियो क्वालिटी है वो कैसी है। तो यहाँ से हम दोबारा ओके, और यहाँ पे ये देखिए इसको मैं यहाँ से, यहाँ पे आप देखिए पूरा का पूरा जो मेरा सेटअप है पूरा का पूरा एकदम फिश आई में इधर शो हो रहा है। मतलब कि आप अपने दरवाजे के बाहर अगर इसको लगाओगे तो पूरा का व्यू व्यू जो है वो आपका आ जाएगा। और अभी मैं आपको बता देता हूँ ये वाला जो हमारा इंडोर वाला जो यूनिट है उसको आपको अगर वाईफाई से कनेक्ट करने का है तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेटिंग सेटिंग के अंदर जाओगे तो यहाँ पे राइट साइड में देखिए वाईफाई का ऑप्शन है और यहाँ से आपको वाईफाई को ऑन कर देने का है। जैसे ही आप वाईफाई को यहाँ से ऑन करोगे तो आपका जो भी वाईफाई है, एसएसआईडी है, वो यहाँ पे शो हो जाएगा। और यहाँ से आप अपना वाईफाई का पासवर्ड आपको डालने का है। वाईफाई का पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ से ओके करने का है।
जैसे ही आप ओके करोगे तो यहाँ से वाईफाई जो है वो कनेक्ट हो जाएगा। ओके, ये देखिए यहाँ पे मेरा जो वाईफाई है वो कनेक्ट हो गया है। अभी मैं आपको ये वाला जो डिवाइस है वो आपको अगर मोबाइल के ऊपर आपको चलाने का है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए सेटिंग में आपको जाने का है। सेटिंग में आप जाओगे, आपको यहाँ से नीचे सेटिंग सबसे नीचे जो दिया हुआ है उधर, उसके बाद में कॉन्फ़िगरेशन में जाने का है। कॉन्फ़िगरेशन में जाने के बाद में यहाँ से आपको पासवर्ड जो है, आपने पासवर्ड जो डाला है वो पासवर्ड यहाँ पे आपको इंसर्ट डाल देने का है। उसके बाद में यहाँ से ओके, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए राइट साइड में जो है यहाँ पे काफ़ी ऑप्शन आ रहे हैं। यहाँ पे नेटवर्क, ठीक है, ये इसका जो आईपी है वो यहाँ पे शो कर रहा है। हमको नीचे सेटिंग में जाने का है और यहाँ पे सबसे नीचे देखिए हिक कनेक्ट सर्विस सेटिंग जो है उधर आपको जाने का है। और यहाँ से देखिए अगर आपको इसका एप्लीकेशन अगर आपके पास में नहीं है तो वो एप्लीकेशन अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे जो लेफ्ट साइड का बारकोड दिया है वहाँ से आप उसको स्कैन करके एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। और मैं यहाँ से हिक कनेक्ट जो है देखिए हिक कनेक्ट सर्वर उसको यहाँ से इनेबल कर देता हूँ और वेरिफिकेशन कोड उसको भी यहाँ से इनेबल कर देते हैं। और यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन जो है अपने हिसाब से आपको यहाँ डाल देने का है। ओके, वेरिफिकेशन कोड डालने के बाद में आपका जो मोबाइल के अंदर एप्लीकेशन है, मोबाइल के अंदर जो आपका हिक कनेक्ट का मैंने यहाँ पहले से ही सॉफ्टवेयर जो है वो यहाँ पे मैंने इंस्टॉल किया हुआ है। ओके, ये जो एप्लीकेशन है वो एप्लीकेशन आप हिक कनेक्ट का जो वेबसाइट है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, या मैंने आपको बताया कि यहाँ पे देखिए बारकोड भी दिया हुआ है, वहाँ से भी आप इसको अगर आपको यहाँ से डाउनलोड करना है तो यहाँ से भी आप स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हो। अभी इसको स्कैन करने के लिए यहाँ से राइट क्लिक, अगर आपको मैनुअली करना है तो आप मैनुअली भी कर सकते हो और स्कैन करना है तो आप इसको यहाँ से देखिए स्कैन भी कर सकते हो। ये मैंने यहाँ पे इसको स्कैन कर लिया। स्कैन करने के बाद में यहाँ से आपको ऐड करने का है, ऐड कंप्लीटेड, यहाँ से नेक्स्ट, यहाँ से सेव। ये सेव कर लिए हो गया है। यहाँ से इसको स्किप कर देता हूँ मैं। ये देखिए मेरा जो Video Door Phone है वो यहाँ पे मॉडल नंबर के साथ में मेरे डिवाइस के अंदर ऐड हो गया है। अभी मैं यहाँ पे रिंग करता हूँ, देखिए मैं यहाँ से रिंग कर रहा हूँ। ये देखिए सबसे पहले मेरा जो इंडोर यूनिट है उसके अंदर रिंग बजेगा। उसके बाद में ये देखिए मेरा जो मोबाइल है, मेरे मोबाइल के अंदर भी यहाँ पे रिंग बज रहा है। अगर मेरे को यहाँ से मोबाइल से अगर ऑपरेट करना है तो मैं मोबाइल से भी यहाँ से मैं ऑपरेट करना है तो मैं यहाँ से कर सकता हूँ। ये देखिए इधर जो मोबाइल है उसके अंदर जो क्लियरिटी है वो आपको यहाँ अच्छी तरह से आपको मालूम पड़ जाएगा कि जो इसका जो क्लियरिटी है वो कैसा है। आपको बात करना है तो आप बात भी कर सकते हो। Hello hello, two way communication है। आपको अगर बात करना है तो मोबाइल के थ्रू ही आप आउटडोर वाला जो यूनिट है उसके साथ में आप बात कर सकते हो। और लॉक वगैरह भी अगर आपको ऑपरेट करना है तो लॉक भी आप ऑपरेट कर सकते हो। उसके बाद मैं कॉल यहाँ से मैं डिस्कनेक्ट कर देता हूँ। ये देखिए मैंने जो मेरा जो आउटडोर यूनिट है अभी आपको देखिए प्रॉपर जो है इधर आपको उसका व्यू भी मालूम पड़ जाएगा। मैंने वॉल पे लगाया है तो पूरा का पूरा मेरा जो ऑफिस है वो कैचअप हो रहा है। और यहाँ फ़ोन के अंदर भी देखिए आप, ये देखिए फ़ोन के अंदर भी मैंने फ़ोन से इसको पिकअप किया है। ये देखिए मेरा पूरा जो ऑफिस है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसका जो कैमरा है वो फिश आई कैमरा है। और अगर आपको इधर बात करना है तो देखिए मैं यहाँ पे टॉक हेलो, अपने को ये वीडियो डोर फोन के साथ में कोई लॉक अगर अपने को कनेक्ट करने का है तो लॉक का जो वायरिंग है वो आप किस तरह से करोगे। जहाँ पे भी आप लॉक फिटिंग करने वाले हो तो वहाँ से लेके लॉक से लेके और ये जो आउटडोर वाला जो डिवाइस है अपना, वहाँ तक आप एक कैट सिक्स केबल और आप एक डाल दीजिए। तो उसमें अपना यहाँ पे देखिए जो 12 वोल्ट और ग्राउंड जो लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो मेरा जो ऑरेंज कलर का केबल है मैंने वहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है। तो ये मेरा जो ऑरेंज कलर का केबल है उसमें 12 वोल्ट आ रहा है। आप मल्टीमीटर अगर आपके पास हो तो आप मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो। ओके, उसके बाद में ग्रीन कलर का जो वायर है वो मैंने कॉमन में लगाया हुआ है और ग्रीन वाइट वाला जो केबल है वो एन सी वन के अंदर मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। आपको भी इसी तरह से कनेक्शन करने का है। अभी साथ के साथ में अगर आपको पुश बटन भी लगाना है तो ए I N three करके जो है पोर्ट, उसके अंदर पुश बटन का एक केबल मैंने आपको यहाँ पे कनेक्ट किया हुआ है। तो अभी ये कैसे वर्क करेगा, ये देखिए, ये जो है इधर मेरा 12 वोल्ट और ये ग्राउंड है, और यहाँ पे जो ग्रीन कलर का वायर जो है वो कॉमन है। तो मैं कॉमन को 12 वोल्ट के साथ में यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ। ये देखिए, मैंने यहाँ पे इसको कनेक्ट कर दिया है। अभी मेरे पास में यहाँ पे दो केबल बचे हुए हैं, एक ग्राउंड है और एक जो ये वायर है ये एन सी वन है। तो हमारे जो केबल है, ठीक है ना, हमारा जो लॉक है उसके अंदर एक प्लस है और एक माइनस है। तो यहाँ पे जो प्लस है एन सी वन वाला, उसको यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिया है एन सी वन के साथ में लॉक को। एक केबल लॉक का इधर लगा दिया और एक केबल मैंने यहाँ पे अपना जो ग्राउंड है, ये देखिए, जैसे ही मैं इसको ग्राउंड के साथ में, तो यहाँ पे देखिए जो ऑरेंज कलर का जो वायर था इसमें मेरा पावर आया हुआ है। ये मैंने यहाँ पे कॉमन के साथ में इसको कनेक्ट कर दिया है एक वायर, और दूसरा वायर जो, जो केबल है ग्राउंड वाला वो मेरा लॉक के अंदर जा रहा है। और यहाँ पे जो एन सी वन है, ठीक है ना, एन सी वन वाला जो वायर है उसके अंदर मेरा लॉक का प्लस वाला वायर जो है वो उसके साथ में कनेक्ट है। अभी जो अपना ये मैंने एक पुश बटन भी लिया हुआ है, पुश बटन में अपना यहाँ से ये जो दूसरा वाला जो वायर है पुश बटन का, वो आपको यहाँ से ग्राउंड के साथ में इसको कनेक्ट करने का है। ये देखिए ग्राउंड के साथ में मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है। और दूसरा इसका जो छेड़ा है वो अपना ए I N three के अंदर यहाँ पे मैंने कनेक्ट किया हुआ है। ये देखिए दोबारा दिखा देता हूँ मैं आपको यहाँ से, ए I N three के अंदर मैंने पुश बटन के वायर को जॉइंट किया हुआ है। ओके, अभी हम इसको चेक कर लेते हैं एक बार पूरा का पूरा। तो ये हमारा पुश बटन है, इसमें तो ये देखिए पुश बटन से तो डोर से तो ओपन हो गया, पुश बटन से ये लॉक लग गया अपना। अभी वीडियो डोर फोन से यहाँ से हम बेल बजाते हैं। ओके, बेल उधर जा रहा है। और यहाँ देखिए साथ के साथ में मोबाइल के अंदर भी, मोबाइल के अंदर भी आ रहा है, ठीक है। मोबाइल में भी आप यहाँ से पिकअप करोगे तो उधर से भी ओपन कर सकते हो। यहाँ ऑप्शन भी है लॉक ओपन करने के लिए, जैसे ही आप बटन दबाओगे ये देखिए लॉक ओपन हो गया, डोर जो है ओपन हो गया अपना, ठीक है। फ़ोन से भी कर सकते हो और आपको अगर यहाँ से आपको पिकअप करना है और यहाँ से आप लॉक जो है, ये देखिए ये लॉक ओपन हो गया है।
दोस्तों ये देखिए यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे कॉल और यहाँ मैसेज, यहाँ लाइव व्यू और ये सेटिंग। ओके, सेटिंग में हम जब जाएंगे यहाँ पे, ठीक है ना, सेटिंग के अंदर यहाँ पे देखिए रिंग, ये रिंगटोन का है। आपको अगर रिंगटोन वगैरह जो भी चेंज करना है वो चेंज कर सकते हो। रिंग का जो ड्यूरेशन है वो 30 सेकंड है। आपको यहाँ से प्लस माइनस जो भी करने का है वो यहाँ से आप कर सकते हो। कॉल ड्यूरेशन है वो भी आप कर सकते हो। अगर कॉल आपको फॉरवर्ड करना है तो आप कॉल का फॉरवर्डिंग जो भी टाइमिंग आपको रखना है यहाँ से रख सकते हो। उसके नीचे आप देखिए वॉल्यूम सेटिंग और अदर सेटिंग, ठीक है ना। यहाँ अपना वाईफाई का ऑप्शन है, यहाँ पे आप जैसे ही इसको इनेबल करोगे, ठीक है ना, ये देखिए अगर आपको डायरेक्टली वाईफाई से आपको अगर कनेक्ट करने का है तो आप डायरेक्टली वाईफाई से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। ओके, अगर आप अपना इंटरनेट का वायर डालना भूल गए हो पीओई स्विच तक, तो यहाँ से आप जाके उसको डायरेक्टली वाईफाई इसमें यहाँ अपना पासवर्ड आप डालोगे। देखिए मैं आपको कनेक्ट करके बता देता हूँ। ओके, यहाँ से ओके करने का है। ये कनेक्टिंग, ये देखिए यहाँ पे सेव हो गया है। वाईफाई जो पहले क्रॉस आ रहा था वहाँ पे अभी देखिए वाईफाई जो है वो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। उसके बाद में फिर सेटिंग में जाते हैं, यहाँ other setting, do not disturb भी अगर आपको करना है तो do not disturb भी कर सकते हो यहाँ पे, नहीं तो बैक आप कर सकते हो। ओके, ये वाईफाई का ऑप्शन है, मैंने यहाँ वाईफाई में यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद में आप नीचे जाओ शॉर्टकट, ये सेटिंग, ओके, पासवर्ड वगैरह अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ से कर सकते हो। और डेट एंड टाइम यहाँ पे आप जाइए, जो भी आपको डेट एंड टाइम है यहाँ से फॉर्मेट अगर आपको चेंज करना है तो यहाँ से कर सकते हो। पहले डेट, फिर मंथ, फिर ईयर। ओके, टाइम फॉर्मेट जो है वो 24 का करने का है तो आप 24 का कर सकते हो, 12 आवर का करना है तो आप 12 आवर का कर सकते हो। और सिंक्रोनाइज करने का है टाइम जोन आपको, तो आप यहाँ पे आप जाइए, टाइमिंग जो हमारा इंडिया का जो टाइमिंग है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। ये देखिए यहाँ पे बॉम्बे, न्यू दिल्ली, यहाँ पे इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। ओके, इसको आप इनेबल कर दीजिए, सिंक्रोनाइज इंटरट्रेवल होता रहेगा। उसके बाद में यहाँ से बैक, ये देखिए टाइमिंग जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ चेंज हो गया है। फिर आप यहाँ सेटिंग में जाइए, ये अपना सेटिंग, ओके। उसके बाद में नीचे यहाँ कॉन्फ़िगरेशन में जाना है या रिव्यू डिवाइस में जाना है। यहाँ कॉन्फ़िगरेशन में आप जब जाओगे यही आपसे पासवर्ड पूछेगा, इसलिए मैंने बोला है आप कोई भी चेंजिंग अगर आप करोगे तो उसके लिए ये पासवर्ड जो है आपको अपना यहाँ पे इंडोर वाला आपका जो स्टेशन है वो आपको यहाँ पे दिखा देगा, इंडोर स्टेशन के साथ में कनेक्टेड है।
ईमेल आईडी अगर आपको ने डाला है तो आप डाल सक, नहीं डाला है तो आप डाल सकते हो, और डाला हुआ ईमेल आईडी अगर आपको चेक करना है तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। अगर आपको रिबूट करना है तो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है कॉन्फ़िगरेशन, यहाँ पे वर्जन दिखा देगा भाई कौन सा है, मॉडल नंबर कौन सा है डिवाइस का। अगर आपको सीरियल नंबर देखना है तो यहाँ पे आपका सीरियल नंबर जो है वो यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद में यहाँ पे आप देखिए इंडोर स्टेशन हो गया, रूम इन्फॉर्मेशन हो गया, लाइव व्यू ड्यूरेशन का अगर टाइमिंग आपको कम ज़्यादा करना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। पासवर्ड का भी ऑप्शन है और ईमेल आईडी का भी। उसके नीचे आप जाइए, डीएचसीपी में यहाँ पे ऑन है, लोकल आईपी एड्रेस जो है आपका यहाँ पे शो कर रहा है। Okay, DNS address, DNS address to वो भी आपको यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद आप नीचे जाओगे, यहाँ पे आपको प्लेटफॉर्म आईपी वगैरह, मेन, यहाँ पे आपको मेन डोर स्टेशन जो है उसका आईपी 65 है। उसके बाद में यहाँ पे सेटिंग, अगर आपको इसको कंपनी डिफ़ॉल्ट करना है तो यहाँ पे रिस्टोर पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पे आप ओके करोगे तो वो रिबूट हो जाएगा और जो भी हमने यहाँ पे सेटिंग किया हुआ था वो सब सेटिंग इसके अंदर से निकल जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि आज का जो वीडियो था आप सभी लोगों को बहुत पसंद आया होगा। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलता रहेगा।